दोस्तों, किसी के साथ कोई भी चीज़ शेयर करना एक अच्छी आदत है और बचपन से हमें चीज़ों को बांटना सिखाया जाता है। साथ ही दोस्तों, ये भी कहा जाता है कि मिल बांटकर चीज़ों का उपयोग करने से आपसी प्रेम और लगाव बढ़ता है। लेकिन दोस्तों, वास्तुशास्त्र के अनुसार कुछ चीज़ों को बांटने से मनुष्य का केवल नुकसान ही होता है। कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें बांटने की वजह से आपको आर्थिक संकट, पारिवारिक कलह और बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है। तो आइए दोस्तों, आज के इस वीडियो में जानते हैं उन चीज़ों के बारे में जो कभी किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहिए। यानी चाहे कुछ भी हो जाए, ये चीज़ें आपको किसी को भी उधार नहीं देना चाहिए। तो दोस्तों, कौन सी वो चीज़ें हैं आज के वीडियो में जानेंगे, तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। जानकारी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। चलिए अब बढ़ते हैं वीडियो में आगे। दोस्तों, नंबर एक, जूते चप्पल। वास्तुशास्त्र के अनुसार कभी किसी के साथ जूते चप्पल शेयर नहीं करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों जूते चप्पल मांगकर कभी नहीं पहनना चाहिए। वास्तु के अनुसार शनि का वास मनुष्य के पैरों में होता है और यदि किसी के जूते पहनते हैं तो शनि का प्रकोप हमारे ऊपर भी आ सकता है। दोस्तों, नंबर दो है दूसरों की घड़ी। वास्तुशास्त्र के अनुसार दूसरों की घड़ी मांगकर पहनना बहुत ही अशुभ होता है, क्योंकि घड़ी का सीधा संबंध समय से होता है। घड़ी केवल समय ही नहीं बल्कि अच्छा और बुरा वक्त भी बताती है, और अगर आप किसी से घड़ी मांगकर पहनते हैं तो उसका बुरा वक्त आपके जीवन पर प्रभाव डाल सकता है। दोस्तों, नंबर तीन, अंगूठी। वैसे तो आमतौर पर लोग अंगूठी किसी के साथ शेयर नहीं करते हैं, लेकिन किसी पार्टी या फंक्शन में जाते समय अगर आप किसी की अंगूठी मांगकर पहनते हैं तो वह आपके जीवन में विपरीत प्रभाव डाल सकती है। वास्तुशास्त्र के अनुसार अंगूठी शेयर करना बहुत ही अशुभ होता है। और दोस्तों, number four, last point, pen ना करें शेयर। आमतौर पर बैंक में या किसी कार्यालय में दूसरों का पेन मांगकर काम किया जाता है, और उसे वापस करना लोग भूल भी जाते हैं। दोस्तों, वास्तुशास्त्र के अनुसार यह बहुत ही गलत है, क्योंकि पेन किसी व्यक्ति की, यानी पेन से किसी व्यक्ति की किस्मत जुड़ी होती है और अगर उस पर कोई मुसीबत चल रही है तो वह मुसीबत आप पर भी आ सकती है। तो दोस्तों, आप लोग सावधान रहिए और वीडियो में बताई गई ये चीज़ें कभी किसी के साथ शेयर ना करें। कोई कितना भी मांगे, आप इन चीज़ों को उधार में भी ना दें, क्योंकि ऐसा करने से आपके ऊपर वास्तु दोष लग सकता है। अगर अगर वास्तु दोष आप पर लग गया तो यकीनन आपकी लाइफ में बहुत सारी परेशानियाँ और मुसीबतें आ सकती हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में किसी और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए good bye. Thanks for watching my video.